हेलो फ्रेंड, मैं anand raj आप सबके बीच। देखिए आज हम m.Ed का syllabus आप लोग के बीच एक्सप्लेन करके बताएंगे कि m.Ed कितना साल का होता है, कितना सेमेस्टर पढ़ना है, फर्स्ट सेमेस्टर में कितना नंबर होता है, सेकेंड सेमेस्टर में कितना नंबर का होता है, टोटल पूरा m.Ed कितना का होता है, सब चीज़ आपको बताएंगे, समझे। इसमें m.Ed का फर्स्ट सेमेस्टर का कौन कौन सब्जेक्ट पढ़ना है, सब चीज़ एक्सप्लेन करेंगे, समझे। तो पूरा वीडियो आप देखिएगा। देखिए आपको बिहार में जितना भी यूनिवर्सिटी है आपका, वो आपका बिहार यूनिवर्सिटी हो या मिथिला यूनिवर्सिटी हो या patnauniversity हो या patliputrauniversity हो या बी एन मंडल हो या bhagalpur हो, मतलब बिहार में जितना भी यूनिवर्सिटी m.Ed करवाती है सबका syllabus सेम है, समझे। सबका एग्जाम पैटर्न भी सेम है। तो बीएड की तरह एग्जाम पैटर्न अलग-अलग नहीं है, समझे। आप उधर आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी लीजिए, मतलब जितना भी यूनिवर्सिटी है सबका क्या है, एग्जाम पैटर्न आपको सेम ही मिलेगा, समझे। तो इसमें देखिएगा कि कितना नंबर का एग्जाम होता है, फर्स्ट सेमेस्टर कितना नंबर का पढ़ना है। तो देखिए ऊपर लिखा हुआ है कि scheme of study for 2 year m.Ed programme, समझे। m.Ed जो बिहार में होता है वो 2 साल का होता है, समझ गए। Semester by distribution of the course, और देखिए 4 सेमेस्टर में उसको क्या किया गया है, डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यानी m.Ed जो होता है 4 सेमेस्टर का होता है। पहला सेमेस्टर का जो अवधि है वो आपका जुलाई से दिसंबर होता है, फिर आपका दिसंबर से फिर जुलाई होता है, ये सब बताएंगे। तो देखिए फर्स्ट सेमेस्टर में पहले कौन-कौन पढ़ना है, फिर बताएंगे सेक-, सेकेंड सेमेस्टर में आपको क्या-क्या पेपर पढ़ना है, थर्ड सेमेस्टर में कौन पढ़ना है और फोर्थ सेमेस्टर में कौन पढ़ना है, सब चीज़ आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे। किसमें कितना प्रैक्टिकल होता है, ईपीसी, इसमें कितना पढ़ना है, समझे, सब चीज़ बताएंगे, समझे। टोटल बीएड कितना, टोटल m.Ed कितना होता है, समझे। तो देखिए पहले हम सेमेस्टर देखते हैं, 4 सेमेस्टर है। तो देखिए प्रथम सेमेस्टर जो चलता है आपका जुलाई से चलकर दिसंबर तक चलता है, समझे। 6 महीना का सेमेस्टर होता है, आप लोग का भी मालूम होगा कि सेमेस्टर 6 महीना का होता है, समझे। अब देखिए जो फर्स्ट ईयर होता है वो आपका होता है 350 नंबर का, समझे। पहले हम नंबर ऐड कर देते हैं पूरा, आपका कितना का होता है। दूसरा सेमेस्टर होता है वो आपका होता है 500 नंबर का। तीसरा सेमेस्टर होता है वो आपका 550 नंबर का होता है। और चौथा सेमेस्टर आपका कितना का होता है, 500 का। यानी टोटल आपका 2000 का एग्जाम होता है m.Ed में। जैसे बीएड आपका दोनों, दोनों ईयर, मतलब बीएड तो ईयरली चलता है, दोनों ईयर मिलाए कितना होता है 1300 नंबर का। वैसे m.Ed कितना नंबर, कितना का होता है, तो 2000 नंबर का होता है, समझ गए। तो अब बताते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपको क्या-क्या पढ़ना है, सेकेंड सेमेस्टर में क्या पढ़ना है। तो कोई भी यूनिवर्सिटी हो, समझे, सबका m.Ed में syllabus सेम है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर के बारे में बताते हैं, फिर second semester, third semester, fourth semester में आएंगे, समझे। अब देखिए m.Ed जो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ना है वो आपका जो यूनिवर्सिटी एग्जाम लेती है वो आपका होता है चार सेमेस्टर, समझे, सॉरी चार सेमेस्टर बोले, चार कोर्स का एग्जाम लेती है। और एक जो पांचवा कोर्स है वो जो ई पी सी वन होता है उसका एग्जाम यूनिवर्सिटी नहीं लेती है, समझ गए। वो आपका समझिए प्रैक्टिकल होता है। जैसे आप लोग B Ed first year second year में आप लोग E P C one, E P C two, E P C three पढ़े होंगे, E P C four second year में, तो वो प्रैक्टिकल होता है, उसका एग्जाम यूनिवर्सिटी नहीं लेती है, समझे। आपका कॉलेज में ही यूनिवर्सिटी से एक्सटर्नल जो इंटरनल आते हैं वही एक्सटर्नल आते हैं वो एग्जाम लेते हैं, तो वैसे ही इसमें भी होता है, समझे। अब देखिए इसमें प्रैक्टिकल कितना नंबर का होता है, थ्योरी कितना होता है, ये बताते हैं, समझे। बताएंगे कैसे एग्जाम पैटर्न है वो भी बताएंगे, समझे। तो देखिए लिखा है सी सी वन, जिसे इसका फुल फॉर्म होता है कोर्स क्रेडिट, समझे। तो सी सी वन जो है उसका नाम है psychology of learning and development, इसका हिंदी होता है अधिगम एवं विकास का मनोविज्ञान, यानी अधिगम और विकास का मनोविज्ञान क्या है। तो देखिए इसमें आपको मनोविज्ञान के पूरा बारे में पढ़ना है, फिर अधिगम के सिद्धांत के बारे में पढ़ना है, उसी चीज़ बताएंगे आपको। पाँच यूनिट इसमें पढ़ना है, वो आएंगे, पहले पेपर का नाम पढ़ देते हैं फिर आएंगे। देखिए ये अस्सी नंबर का थ्योरी होता है, समझे, और पाँच बीस नंबर का आपका क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है। टोटल भाई कितना हो गया, सौ नंबर का हो गया, समझे। जैसे बी एड में आप लोग का चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप अस्सी नंबर का थ्योरी होता है, पाँच यूनिट रहता है, इसमें भी पाँच यूनिट है, दस क्वेश्चन आएगा, पाँच का जवाब देना है, वो बताएंगे सब यूनिवर्सिटी का, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी डाल के हम बताएंगे, समझे। फिर दूसरा है कोर्स टू है, समझे, जिसे कोर्स टू बोलिए, सी सी टू बोलिए, कोर्स क्रेडिट बोलते हैं, जिसका नाम है historical political economic perspectives of education, यानी कहने का मतलब इसका हिंदी होता है कि शिक्षा के ऐतिहासिक, राजनीतिक और आर्थिक परिप्रेक्ष्य क्या क्या है, समझे। तो आप कोर्स टू पढ़े हुए हैं, समझिए सेम वही है आपका, उसी से रिलेटेड टाइप का क्वेश्चन आता है। तो वही है historical political and economic perspectives of education. ये भी आपका क्या होता है, अस्सी नंबर का थ्योरी होता है और बीस नंबर इसमें भी प्रैक्टिकल, इसमें भी पाँच यूनिट आएगा, समझे। आइए अब कोर्स थ्री में आते हैं हम लोग, सी सी थ्री में, जिसका नाम है relevance of teacher education in changing time, यानी कहने का मतलब हुआ कि कैसे कैसे टीचर का एजुकेशन चेंज हुआ उसके बारे में इसका हिंदी होता है आपका परिवर्तित होते समय में अध्यापक शिक्षा की प्रासंगिकता, यानी क्या प्रासंगिकता था उसके बारे में ये भी आपका क्या होता है, अस्सी नंबर का थ्योरी होता है और बीस नंबर आपका क्या है, प्रैक्टिकल है, समझे। ये भी टोटल सौ नंबर का होता है। प्रैक्टिकल यानी आपका असाइनमेंट बनाना होगा, कॉलेज में इसका नंबर दिया जाएगा। अब लास्ट है आपका सी सी फोर, जिसका नाम है फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन रिसर्च, जो आप लोग course five B Ed first year में पढ़े होंगे रिसर्च के बारे में, वही चीज़ यहाँ फंडामेंटल यानी बेसिक चीज़ पढ़ना है, तो वही लिखा है। इसका हिंदी होता है शैक्षिक शोध में आधार तत्व या मौलिक तत्व बोल सकते हैं। तो फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन रिसर्च ये भी आपका अस्सी नंबर का होता है थ्योरी, और बीस नंबर का प्रैक्टिकल, यानी इसका कॉलेज में एग्जाम होगा बीस नंबर, थ्योरी आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम लगी, टोटल आपका हो गया सौ नंबर ये भी। अब देखिए ई पी सी वन जो होता है आपका, होता है आपका प्रैक्टिकल होता है। समझिए कि कॉलेज में एक्सटर्नल आते हैं, यूनिवर्सिटी से एग्जाम लेते हैं, तो इसमें दो आपको पढ़ना है। एक पढ़ना है M A communication and exploratory writing, कैसे मतलब अपना कम्युनिकेशन प्रेशन को और जो राइटिंग उसको कैसे आपको सुधार कीजिएगा। दूसरा है आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट, यानी आपका व्यक्तित्व का डेवलपमेंट विकास कैसे होगा उसके बारे में पढ़ना है। समझे जैसे ई पी सी वन में आप लोग पढ़े होंगे राइटिंग कैसे सुधारेंगे, ई पी सी टू में पढ़ेंगे आर्ट ड्रामा के बारे में फर्स्ट ईयर में, वैसे ही इसमें भी ई पी सी वन में पढ़ना है एक कम्युनिकेशन एक्सप्लोरेटरी राइटिंग और दूसरा है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। समझे ये आपका पचास नंबर, जैसे आप लोग का भी ई पी सी पचास नंबर का होता था, समझे ये भी है, तो टोटल आपका हो गया चार सौ पचास नंबर का, समझे। अब देखिए पैटर्न पहले आते हैं, तब फिर हम एम एड सेकेंड सेमेस्टर के बारे में बताएंगे, इसमें क्या नंबर कौन कौन पेपर पढ़ना है। तो देखिए अब पैटर्न के बारे में बताते हैं तो समझिए कि आप लोग का कैसे मतलब एग्जाम होगा, पेपर सेटिंग कैसे किया जाता है। देखिए लिखा हुआ है scheme for paper setting in M Ed end semester exam, नहीं एम एड के लास्ट में सेमेस्टर के बाद में जो एग्जाम होता है, देखिए क्या लिखा हुआ है, syllabus फॉर फोर मतलब syllabus for each four credit theory paper, मतलब थ्योरी पेपर को चार क्रेडिट में बांटा गया है, सेल बी डिवाइडेड इंटू पाँच यूनिट। आपको बताया ना बीएड फर्स्ट ईयर में भी आप लोग को पाँच यूनिट मिला होगा, बिहार यूनिवर्सिटी से होंगे, मिथिला से होंगे, बी एन मंडल ऐसे जो यूनिवर्सिटी से होंगे। तो देखिएगा आपको पाँच यूनिट में बटा होगा, समझे। पाँच यूनिट में आपका दस क्वेश्चन रहता है, समझे, और एक क्वेश्चन सोलह अस्सी नंबर का है तो सोलह सोलह नंबर का रहेगा क्वेश्चन, समझे। तो वही कर रहा है पाँच unit based on the the question paper pattern end of semester shall be follow. देखिए आप कैसे आपका रहेगा, देख लीजिए यहाँ दिया भी है, आप लोग जानते भी है कि टाइम तीन घंटा मिलता है। फर्स्ट ईयर से कंपेयर कीजिएगा तो जल्दी समझ जाइएगा syllabus, समझे। टोटल मार्क आपका अस्सी नंबर का होता है और पास तो कितना है छत्तीस नंबर, मतलब न्यूनतम आपको पैंतालीस परसेंट नंबर ले आना है। अब देखिए ten long time question, long ten आपको लॉन्ग आंसर क्वेश्चन रहेगा, समझे। प्रत्येक यूनिट में दो दो रहेगा, समझे। पाँच यूनिट है तो पाँच यूनिट में दो दो रहेगा और आपको प्रत्येक यूनिट से एक एक क्वेश्चन का जवाब देना है, यानी तब ना सोलह पच्चीस अस्सी होगा, समझे। तो लिखा भी है कि ten long question having equal weightage two question from each unit, मतलब प्रत्येक यूनिट में कितना क्वेश्चन रहेगा, दो क्वेश्चन रहेगा। Shall be set the candidate shall be answer one question from each unit, मतलब प्रत्येक यूनिट से आपको क्या करना है, एक एक क्वेश्चन का जवाब देना है। आप लोग बीएड में चीज़ किए हुए होंगे, समझे। तो आपका बीएड की तरह ही सेम समझिए कि पैटर्न, एग्जाम पैटर्न वही चीज़ है कि आपका पाँच यूनिट में दस क्वेश्चन रहेगा और पाँच क्वेश्चन को आपको क्या करना होगा, टच करना होगा, समझ गए। अब देखिए अब लिखा हुआ है जो आपका चालीस नंबर का पेपर होगा, चालीस नंबर वाला तो आपका आएगा कोर्स सेमेस्टर टू थ्री सब में आएगा। लिखा है syllabus for two credit theory paper we divided into three unit, समझे। जो दो क्रेडिट वाला है, जो चालीस नंबर वाला होता है, वो क्या होता है तीन यूनिट में। आप लोग कोर्स फोर पढ़ेंगे, लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, फिर course five and understanding discipline subject, ये सब क्या होता है आपका चालीस नंबर का होता है, समझे। तो इसको क्या होता है कि आपको तीन यूनिट में बांटा जाता है और प्रत्येक यूनिट में आपका छः क्वेश्चन, प्रत्येक यूनिट में छः, तीन तीन, दो दो क्वेश्चन रहेगा, यानी छः क्वेश्चन रहेगा। प्रत्येक यूनिट से आपको एक क्वेश्चन का क्या करना है, जवाब देना है, समझे। इसमें अभी आपका टाइम तीन घंटा मिलेगा, समझे। और टोटल आपका क्या होगा कि पासिंग मार्क, सो टोटल मार्क चालीस का है, पास मार्क कितना है आपका अठारह है, समझ गए। इसमें भी आपको पैंतालीस परसेंट ले आना है, समझ गए। अब देखिए इसमें क्या होगा कि दो क्वेश्चन आपका तेरह तेरह नंबर का रहेगा और एक क्वेश्चन आपका कितना रहेगा, चौदह नंबर का रहेगा, जो बीएड फर्स्ट ईयर में आप लोग देखे भी होंगे, समझे। तो हमको लग रहा है क्या कि आप ये चीज़ समझ गए होंगे। फिर लिखा हुआ है क्वेश्चन जो होगा आपका हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, समझे, ये भी नीचे लिखा हुआ है, समझे। तो ये चीज़ आप समझ गए कि बीएड फर्स्ट ईयर के तरह भी इसका क्वेश्चन रहता है कि आपको जो चार पेपर आपको बताया है ये भी, तो ये अस्सी नंबर का है, तो इसमें पाँच यूनिट रहेगा, दस क्वेश्चन रहेगा, पाँच का आपको जवाब देना है, समझे। प्रत्येक यूनिट से एक एक क्वेश्चन का चयन कर, हम प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन अपलोड कर देंगे, समझे। अब देखिए अब हम लोग आते हैं सेमेस्टर टू में। देखिए सेमेस्टर टू जो है आपका, सेमेस्टर टू है, यहाँ पर है सेमेस्टर टू आपका, ये आपका होता है जून, जनवरी से चलता है जून तक, समझे। सेमेस्टर टू जो चलता है कब से चलता है, तो जनवरी से चलता है आपका जून तक चलता है। इसमें देखिए सी सी फाइव पढ़ना है, जैसे sociological and philosophical practice of education, ये भी अस्सी नंबर का है। सी सी सिक्स जो है teacher education issue and challenge, ये भी आपका अस्सी नंबर का है, बीस नंबर का थ्योरी है आपका। सी सी सेवन है, वो है आपका कैरिकुलम कैरिकुलम स्टडी, ये भी आपका अस्सी नंबर का है, बीस नंबर का प्रैक्टिकल है। फिर देखिए अब आ गया सी सी एट जो है आपका इन्वोले इनोवेटिव टीचर टीचिंग लर्निंग, ये भी आपका अस्सी नंबर का है, समझे। चालीस नंबर, बीस नंबर क्या है आपका, ए, क्या बोलते हैं कि प्रैक्टिकल है, टोटल अस्सी। अब देखिए अब आ गया ये सी सी नाइन जो है आपका, ये आपका जो ए है आपका चालीस नंबर का क्या है, थ्योरी होता है, और दस नंबर क्या होता है आपका प्रैक्टिकल होता है, समझे। डिसर्टेशन आपका होता है। फिर आपका ई पी सी टू है, इसमें आपको जैसे आप लोग इंटर्नशिप में गए थे ना, वैसे B Ed second year, sorry M Ed second semester से इंटर्नशिप करने के लिए कहाँ जाया जाता है, तो बीएड कॉलेज में। आप एम एड वाले बीएड कॉलेज में जाते हैं, हम लोग हाई स्कूल में गए थे ना बीएड वाले, तो एम एड वाले कहाँ जाएंगे, एम एड वाले जाएंगे आपको बीएड कॉलेज में, समझे। Internship in a teacher teacher education institute, मतलब जो टीचर का है, तो आप बहुत लोग D L Ed B Ed B Ed college में जाएंगे, तो ये आपका क्या होगा कि ये पचास नंबर का समझिए, ये ई पी सी टू के नाम ही है internship in a teacher education institute, total आपका पाँच सौ नंबर का हो गया, समझ गए। तो इसमें आपका एक ही पेपर क्या है आपका चालीस नंबर का होगा सेकेंड सेमेस्टर में, समझे। वो कौन है आपका, तो सी सी नाइन है, समझ गए। तो आप फर्स्ट सेमेस्टर भी समझ गए, सेकेंड सेमेस्टर भी समझ गए, और ये थर्ड सेमेस्टर में आता है। फिर हम फर्स्ट सेमेस्टर का एक्सप्लेन करेंगे क्या क्या चीज़ आपको पढ़ना है, कौन कौन यूनिट पढ़ना है। तो देखिए अब आपका जो थर्ड सेमेस्टर होता है जो जुलाई से चलता है दिसंबर, समझे। अब इसमें आप एक चीज़ देखिएगा एस सी लिखा है, इसको स्पेशल कोर्स बोला जाता है, समझे। तो S C one special course इसी में आपको पढ़ना है। तो देखिए इसमें एलिमेंट्री और सेकेंडरी आपको ये को चूज करना होगा, चाहे एलिमेंट्री पढ़िए चाहे आप सेकेंडरी। एलिमेंट्री मतलब प्राथमिक होता है और सेकेंडरी मतलब आपका माध्यमिक होता है। तो कोई एक को लेकर आपको पढ़ना होगा। तो वही लिखा है एलिमेंट्री जो आपका आठवां तक है, सेकेंडरी आपका नाइन्थ टेंथ नाइन्थ से ट्वेल्थ तक है, समझे। एजुकेशन फॉर डिफिकल्टी एबिलिटी मतलब जो विकलांग है वो मतलब उसके लिए आप एलिमेंट्री या सेकेंडरी जो होता है वो पढ़ना होता है। वो स्पेशल आपका क्या है कि पेपर होता है जो आपका अस्सी नंबर का होता है, बीस नंबर इसमें भी क्या है आपका प्रैक्टिकल होता है, समझ गए। फिर है एस सी टू यानी स्पेशल कोर्स टू जो कैरिकुलम पैडागोजी एंड असेसमेंट है, एलिमेंट्री या सेकेंडरी, इसमें भी है कि आप किसके लिए पढ़ रहे हैं, एलिमेंट्री के लिए पढ़िएगा, सेकेंडरी कोई एक ही आपको लेना है, एलिमेंट्री या सेकेंडरी जो भी आप लीजिए, समझे। ये भी आपका अस्सी नंबर का होगा, बीस नंबर आपका क्या होगा, प्रैक्टिकल होगा। फिर आपका सी सी नाइन तक तो सेकेंड सेमेस्टर में था, थर्ड सेमेस्टर में सी सी टेन होता है जो आपका एडवांस रिसर्च मेथालो मेथाडोलॉजी होता है, जो फिर भी ये अस्सी नंबर का है थ्योरी और बीस नंबर का प्रैक्टिकल है। सी सी इलेवन जो होता है आपका क्रिएटिव एंड वैल्यू एजुकेशन जो आपका अस्सी नंबर का है, बीस नंबर प्रैक्टिकल है, समझे। फिर इंटर्नशिप है, ई पी सी थ्री जो होता है इंटर्नशिप होता है, ये भी कॉलेज में जाके आपको पढ़ाना है, पचास नंबर का ये भी है। फिर आपका सी सी ट्वेल्व जो है वो आपका क्या है अस्सी नंबर का होता है, इसमें भी आपका दो है, इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंट एंड एजुकेशन है, बी और ए है आपका डिस्ट्रेशन, समझे। ये भी आपका क्या है अस्सी नंबर का होता है, बीस नंबर प्रैक्टिकल होता है। ये आपका क्या हो गया, तो ये साढ़े पाँच सौ नंबर का हो गया, समझे। अब आते हैं लास्ट, हम लोग आते हैं लास्ट सेमेस्टर आपका है एम एड फोर्थ सेमेस्टर जो चलता है जनवरी से जून, समझे। अब इसमें स्पेशल कोर्स थ्री पढ़ना है जिसका नाम है policy economy and planning elementary और सेकेंडरी, ये भी आपका ये सब आप पढ़िए, प्राथमिक के लिए पढ़िए ना तो माध्यमिक के लिए पढ़िए। फिर आपका सी सी फोर है एजुकेशन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ये भी आपका एलिमेंट्री और सेकेंडरी के लिए होता है, ये भी आपका अस्सी अस्सी का है, समझे। फिर स्पेशल फाइव है education technology and I C T, समझे, ये आपका अस्सी नंबर का होता है, बीस नंबर प्रैक्टिकल है। अब सी सी तेरह जो कोर्स है डिस्टेंशन है, ये भी आपका क्या होता है बत्तीस आवर का जो सौ मार्क्स का, समझिए एक तरह का ये प्रैक्टिकल है, समझे। ए पी सी फोर जो होता है वो आपका क्या होता है seminar, group activity, laboratory work, field, ये सब जो होता है आपका सोलह वीक का होता है, ये भी आपका प्रैक्टिकल ही है, समझे। तो आपका ज़्यादा एग्जाम तो इसमें नहीं होता है, आपका दो सौ चालीस नंबर का आपका थ्योरी खाली होता है किसमें, एम एड फोर्थ सेमेस्टर, इसमें ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, समझे। इसमें आपका ए, कितना नंबर का प्रैक्टिकल, दो सौ, दो सौ साठ नंबर के इसमें आपका क्या है प्रैक्टिकल ही है, समझ गए। तो वैसे आपका हो गया, समझे। अब आपको बताते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपको क्या क्या चीज़ पढ़ना है। तो देखिए पाँच यूनिट में क्या क्या पढ़ना, पहला ही आपका पेपर का नाम था psychology of learning and development, समझे, यानी यानी अधिगम और विकास का मनोविज्ञान पढ़ना है, समझे। यहाँ पर लिखा भी है थ्योरी आपका अस्सी मार्क का होगा, प्रैक्टिकल आपका बीस नंबर का हो गया, कोर्स क्रेडिट सी सी वन हो गया, सॉरी कोर्स नेम हो गया C C one, course credit four. अब देखिए इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है। यूनिट में आते हैं, पहला यूनिट का नाम है साइकोलॉजी ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट। अब ह्यूमन डेवलपमेंट मतलब क्या हुआ कि मानव, जो मानव का विकास होता है उसका मनोविज्ञान क्या है, तो इसमें आपको पढ़ना है कॉन्सेप्ट, ये मतलब वही एजुकेशन साइकोलॉजी के बारे में, फिर ग्रोथ डेवलपमेंट, यही सब आपको पढ़ना है जो फर्स्ट ईयर में आप लोग पढ़े होंगे। सेकेंड ईयर में पढ़ना है साइकोलॉजी ऑफ लर्निंग वन, इसमें सिद्धांत पढ़ना है, आप लोग जो पढ़े हुए हैं सिद्धांत, वो सब सिद्धांत आपका संज्ञानात्मक सिद्धांत, व्यवहारवादी सिद्धांत, ये सब पढ़ना है। फिर है E P C three, sorry unit three है साइकोलॉजी, साइकोलॉजी ऑफ लर्निंग टू, इसमें, इसमें आपको पढ़ना है व्यवहारवादी सिद्धांत, समझे। ए, आपको यूनिट टू में, यूनिट थ्री में आपको संज्ञानवादी सिद्धांत पढ़ना है, जिसमें आपका गेस्टाल्टवाद सिद्धांत है, टोलमैन है, लेविन है, समझे, ये सब सिद्धांत पढ़ना है। फिर ट्रांसफर ऑफ लर्निंग भी पढ़ना है इसी में। फिर यूनिट फोर है जो मोटिवेशनल लर्निंग, और इन्हें अभिप्रेरणा से आपका क्वेश्चन रहेगा। फिर यूनिट फाइव है पर्सनालिटी इन असेसमेंट, यानी व्यक्तित्व और व्यक्तित्व का आकलन आपको पढ़ना है। तो ये आपका, ये आपका पढ़ना है किसमें, तो फर्स्ट सेमेस्टर में, समझे। इतना चीज़ पढ़ना है, इसका हम प्रीवियस और क्वेश्चन भी डाल देंगे, आप लोग देख लीजिएगा, समझे। तो आप लोग को समझ आया होगा कि एम एड को हम चार सेमेस्टर में बांट के पढ़ते हैं, जिसमें आपका फर्स्ट सेमेस्टर होता है साढ़े चार सौ नंबर का, सेकेंड होता है आपका पाँच सौ नंबर का, थर्ड आपका होता है साढ़े पाँच सौ नंबर का, और फोर्थ आपका होता है पाँच सौ नंबर का, समझ गए। तो ऐसे आपका बांटा जाता है, तो ये चीज़ समझ गए होंगे, समझे। Thank you.